नमस्कार, मैं डॉक्टर अंजना वेगन, सीनियर उपस्टेटरिशन गानेकॉलजिस्ट, मनीबाल हाउस्पटर गाजियबाद एक बार फिर आपके सामने उपस्ते तो एक नया टॉपिक लेकर यूरिनरी इन्फेक्शन्स, जो की महिलाओं में बहुत पाए जाते हैं तो इस छोटे से टॉपिक के बारे में छोटी सब्जा, यूरिन इन्फेक्शन्स क्या होते हैं? अगर हम medically बात करें तो यूरिनरी ट्राक्ट इन्फेक्शन्स, दो तरह से होते हैं Lower Urinary Tract Infection and Upper Urinary Tract Infection तो most common जो होते हैं, वो Lower Urinary Tract Infection हैं तो आज हम जो UTI की बात करेंगे, वो हम lower की बात करेंगे, जिसमें infection bladder में होता है और urethra की तरफ तक जा सकता है, लेकिन इससे उपर होने वाले infections जो होते हैं, वो हमारे upper में चले जाते हैं, जैसे kidney में infection हो, तो वो pyelonephritis कहलाता है और upper urinary tract infection में आता है, urinary tract infection जो most commonly होते हैं महिलाओं में जादा होते हैं, और किस तरह पेश होते हैं, ये छोड़ी सी बाते मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपको lower urinary tract infection है, तो आपको महसूस होगा burning micturation, यानि की urine करने में जलन महसूस होगी, या urine पास करते वाग बहुत pain होगा, इन दो बातों से हमें बताती हैं कि आपको lower urinary tract infection है, बहुत जादा infection होनी की स्थिती में कभी-कभी आपको बखार और ठंड दे के बखार आ सकता है, lower abdomen में pain या lower back में पी pain हो सकता है, ये हो गए सारे signs and symptoms जो urinary tract infection में आपको मिलेंगे, आखर urinary tract infection होता क्यों है, ये इसलिए होता है कि female genitalia जो है उसकी anatomy उसको infection को prone करती है क्योंकि female urethra काफी चोटी होती है, दूसरी बात multiple frequency, increased frequency of endocose भी हमको urinary tract infection देता है, नई नई शादी हो तो अकसर urinary tract infection होता है, जिसे honeymoon cystitis भी बोलते हैं, तो ये bladder infections किस वजह से होते हैं? most common cause इस infection का है E. coli, जो हमारा gut bacteria है, इस से होने वाले infection 80-85% होते हैं, बाकी infections rarely कभी viral या अने bacterial होते हैं, लेकिन हमें पता चलता है जब हम उनका investigation कराते हैं, investigation में हम urinary culture and sensitivity कराते हैं, जिससे हमें मालूम होता है कि bacteria या infective agent कौन सा है, साथ ही हमें ये भी मालूम होता है कि कौन सी drugs की, कौन सी antibiotics की sensitivity या resistance है आपके अंदर, एक बार इसकी report आने तक, doctors आपको treatment तो start करते ही हैं, तो treatment में हम क्या करते हैं, सबसे common antibiotics आपको start करते हैं, साथ में Alkausoleus, Retralca जैसा agent देते हैं, जो आपकी heroin का pH normalize करता है, जिससे आपकी burning sensation कम हो जाए, जब तक कि आपकी sensitivity reports आती हैं, तो most common antibiotics जो prescribed है, वो शायद ना एट्रोफिरुन टॉइन है, जो आप क्रिपा करके अपने आप से ना लीजिएगा, हमेशा antibiotics अपने डॉक्टर के परामर्ष के उपरांध ही आप antibiotics start कीजिएगा, treatment बहुत आसान है, इसके अलावा जो general बाते हैं कि कैसे बचा जा सकता है, बचने के लिए आपको बहुत पानी पीके रखना है, खुब पानी पीना है, कभी भी dehydrated state में ना हो, साथ में personal hygiene, इसके अलावा मेरी ख्याल से यह चर्चा यहीं तक अगली बात नए topic के साथ मेलेंगे, धन्यवाद.